ठीक है तो कल जो आपने पढ़ा था एक बार रिवाइस कर रहे हैं 9-1 ने क्या बोला था कि CGST लिवाए होगा 9-2 ने क्या बोला था कि सप्लायर पे करेगा 9-3 में क्या बोला था कहीं कहीं पर हम क्या लगा देंगे RCM लगा देंगे RCM लगा देंगे और रिवर्स चार्ज मेकैनिसम लगा देंगे फिर क्या होगा 9.4 में क्या होगा 9.4 में बताओ मुझे Unregistered person अगर registered person को देता है supply लेकिन वो supplier जो होना चाहिए किसको देना चाहिए उसको promoter को देना चाहिए किसको देना चाहिए promoter of real estate यानि की registered person जो है वो supply पे करेगा पहले सब के लिए था लेकिन बात में इसको amend करके क्या कर दिया गया था सिर्व real estate के लिए कर दिया गया था बुलो आया नहीं अब हम शुरू कर रहे है 9.5 क्या शुरू कर रहे है 9.5 इसको बहुत ध्यान से पढ़ने वाली बात है मुंड़ उंड़ी जड़केंगे सारे लोग ध्यान से और स्ट्रेट बैठेंगे इसको अपन डिसकस करने वाले है ध्यान से समझो बात को बिटा सुन चंपा सुनो तारा कोई जीता कोई हारा अरे बड़ा मज़ा आए अरे बड़ा मज़ा आए क्या बोल रहा हूँ अभी रिजल्ट आएगा ना रिजल्ट में हम यही बजाएंगे ठीक है चलो देखते हैं ठीक है कहानी क्या है इसकी शुरू करते है 9.1 ने का बोला GST लगेगा 9.2 ने का बोला supplier पे करेगा 9.3 ने का बोला recipient पे करेगा reverse chart मतलब कौन पे करेगा recipient 9.4 में भी क्या बोला recipient पे करेगा मतलब reverse chart लगेगा मतलब recipient पे करेगा अगर ध्यान से बात कुछ सुनोगे तो 9.2, 9.3, 9.4 में सब ने क्या बात करी है कि कौन पे करेगा 9-1 ने क्या बुला कि GST लगेगा 9-2 ने क्या बुला Supplier पे करेगा 9-3 ने किस ने क्या बुला Recipent पे करेगा 9-4 ने भी क्या बुला इस case में Recipent पे करेगा क्या बाद सिन में आड़ी है अब मज़ेदार है 9.5 में बता क्या बुला 9.5 में बुला कि ना supplier पे करेगा ना recipient पे करेगा कौन पे करेगा government को तो मिलता है government कैसे पे करेगी कोई third party पे करेगी third party बोले तो अभी यहाँ पे मैं बोल रहा हूँ उसको eco क्या बोल रहा हूँ eco eco बोले तो e-commerce operator समनना बात को ध्यान से आज मैं e-commerce मतलब जो भी हम online services लेते हैं वो जैसे for example मैं अभी zomato खोलता हूँ बोले चलो क्या करना खाना है कुछ खाना है भूग लेगी भूग लेगी आओ बेटा आओ बेटा zomato खोला पन्ने हाँ बगया zomato खोला जो मैं आज आजा बिटा ये zomato आ गया zomato बोला क्या मंगा ले एक काम करते हैं दो-تीन नूडल्स मंगा लेते हैं ठीक है कि आप फिर दो-तीन पिलेट मोमोस मंगा लेते हैं और कुछ बिर्यानी यरियानी कहूँँगे गया ठीक है और च्चिकन बिर्यानी चलो बैज करते है अपन वैच चलो यह देख ला रूप तो जा या तुम लोग ना बिलकुल ध्यान नहीं देते बात को ठीक है यह उसने बोल दिया कि यह यह बिर्यानी अपने आड कर दी है टोटल बिल अपना कित्ते का हो रहा है 1449 का कित्ते का बिल हो रहा है बिटा 1449 अरे पेमेंट नहीं हो रही है बतानी क्यों मैं करने जा रहा हूँ तो पेमेंट हो नहीं पहरी है चलो 1449 का क्या बन रहा है बिल बन रहा है मैंने payment करती खाना भी आता ही होगा क्या है मैंने payment करती खाना भी आता ही होगा इंतजार करो आएंगे Zomato वाले भईया मुझे यह बताओ 1499 किसके पास गए Zomato के पास गए की restaurant के पास गए अच्छा मुझे बताओ इस पूरे transaction में supplier कौन है supplier of goods or services रेस्टोरेंट recipient of service कौन है मैं हूँ भईया अपने consumer अपने खाना मंगा है क्या बाद सन में आ रही है तो यह क्या हो गया supplier और यह कौन हो गया recipient और इन बीच में कौन आ गया यह Zomato तो यह Zomato जो है यह कह बिटा E-commerce operator क्या सारे कौन cases में e-commerce operator पे करेगा क्या सारे cases में e-commerce operator पे करेगा कुछ cases है जहां पे न supplier पे करता है न recipient पे करता है कौन से हैं वो कुछ cases वो अभी हम बैठके एक एक करके discuss करने वाले है कि कौन से वो cases है जहां पे क्या होता है supplier यह recipient नहीं पे करने की जगे कौन पे करता है e-commerce operator आओ इस डायग्राम को पने एक बार समझते हैं ठीक है क्या इसको इनने क्या बोला सन्ना ध्यान से एक एक करके डिसकस करेंगे हम टी आर क्या बोला क्या बोला हम टी आर यह चार केसिस में क्या क्या यह चार केसिस में अब यह बन पढ़ेंगे चार केसिस क्या है यह चार सर्विसस में एक है supplier एक है recipient और एक है ego इन चार केसिस को हमको detail में पढ़ना है जहां पे supplier ने recipient को service दी लेकिन बीच में गेम किसका आगया है ECO का, क्या यही चार सर्विस ECO के तुरू हो सकती है नहीं, और भी सर्विस हैं इनके अलावा जो E-commerce operator के द्वारा दी जा सकती है उन सारे cases में अगर supplier है recipient है, और बीच में कौन है ECO है, other than HMTR other than HMTR तो उसमें ECO pay नहीं करेगा उसमें एक concept आता है TCS का किसका concept आता है? TCS का tax collected ad source इसको अपन लेटर discuss करेंगे अगर आपके syllabus में है, तो क्या बाद 7 में आरी है, इसको अभी अपन discuss नहीं करेंगे बोलने का मतलब क्या है? अब यह चार services, क्या क्या क्या? चार services, अगर किस ने दिये? supplier ने recipient को दिये किस के दूर दिये? e-commerce, operator के दूर दिये किस के दूर दिये? e-commerce, operator के दूर दिये तो हम समझेंगे कि GST का game कैसा होता है हाँ या ना फटा-फट बोलो तो edge से शुरू होता है, सबसे पहले कौन आता है edge से आता है hotel edge से क्या आता है? hotel hotel मतलब, restaurant नहीं hotel, मतलब मैंने hotel book किया रहने के लिए, मैंने hotel क्या क्या क्या? book किया रहने के लिए example के लिए क्या ले लेते है बëट अपन? OEO ठीक है, अपनने क्या book किया, बिटा? OEO book किया यह मिटर सा भी नहीं रहा है चलो देखते हैं चीक है यह कौन है बिटा एक है सप्लायर एक है रेसिपेंट और एक है बीच में e-commerce operator और अभी यहां पे e-commerce operator कौन है बिटा ओयो है अच्छा समझना ध्यान से ओयो का कर दो हुआ संवार नहीं करता हुआ के वह थे आपकर कता ओयो करता अब एक आंदा टीक होता है तुम जिखंट कर रैता है । एस तुम ःटर क्रा करते है tender कि भी ऐस shtt रह लेते हो, supplier कोई है, hotel वाला, supplier कोई है, hotel वाला, recipient कोई हूँ, मैं, बीच में booking कहां से हुई है, OYO से, अच्छा, अब OYO में क्या है ना, बड़े-बड़े hotel मी है, और छोटे-छोटे hotel मी है, तुमने देखा होगा, गली-गली कुपचे घर-घर OYO, छोटे-छोटे कमरों को भ पकड़े, hotel वालो को, की registration कराओ, GST भरो, तो अब समनना ध्यान से, hotel के case में, अगर OYO है, तो उसके अंदर दो कहानी होगी, एक होगा, big hotel, क्या होगा, big hotel, big hotel मतलब, यह already एक बड़ा hotel है, जो किसी online platform से register है, booking.com हो सकता है, OYO हो सकता है, वो सकता है, और मैंने उसको वहां से क सब होता होगा, अब इसके already इसका turnover क्या है, बड़ा hotel है, मतलब 20 लाग की limit यह क्या करता है, पार करता है, 20-40 लाग की जो भी limit हो, क्या करता है, पास करता है, इसको independently register ले नहीं है, इसको independently registration ले नहीं है, तो इस case में क्या हमको OYO को, या e-commerce operator को पहलना चीए, कि नहीं पहलना पॉइंट यह है, कि एक बड़ा hotel, मैं एक बड़ा hotel हूँ, मैं अपनी services देता था, मैंने अपने आपको एक e-commerce operator में book करा लिया, मैं अपने आप में बड़ा hotel हूँ, मेरी अपने आप में खुद से क्या turnover जादा है, और में को खुद से GST का registration ले नहीं है, अपनी services के कारण, अपनी supply के कारण, क्या बड़ा है नहीं मेरा GST का registration है, कुछ bookings में को किस के through आजाती है, OYO के through आजाती, अब बताओ बेटा, क्या मेरे को OYO के through booking आई है, क्या सरकार मेरी गरदन पकड़ेगी कि OYO की गरदन पकड़ेगी, होटल की की OYO की, होटल की, क्यो होटल की पकड़े रजिस्टर हूँ, मैं already मेरा खादा कहां पर है, सरकार के पास है, तो क्या मैं को सरकार, क्या सरकार OYO को पकड़ेगी, नहीं, सरकार क्या बोलेगी, already तुम अपने 25 room book कर रहे हो खुद से, 5 room book कर रहे हो online e-commerce platform से, 25 का GST भर रहे हो, वो 5 के लिएने हम जबरदस्ती e-commerce operator के प होटल खुद भरेगा, होटल खुद भरेगा, अब तुम छोटे होटल हो, क्या हो, छोटे होटल, मतलब लिमिट तुम्हारी नहीं है, तुम्हारा main काम कहां से आता है, e-commerce operator से आता है, यानि पूरा एक छोटा घर-घर OYO है, छोटा कमरा है, दो-तीन कमरों का तुमने होटल बिग है, अगर होटल क्या है बिटा, बिग है, और साथ में वो क्या करता है, खुद के लिए automatically क्या है, रेजिस्टर है, तो वहाँ पर के इसको e-commerce operator को परिशान करने की जुरत नहीं है, लेकिन अगर क्या है, लेकिन अगर क्या है, small hotel है, क्या बाद से जिसके लिए खुद क हाँ, किस में, हाँ, हाँ, वो GST का बिल पूरा उनके पास जाएगा, सरकार को भरने कौन जाएगा, देखो, चार्ज को भी कर रहा हो, मुद्द क्या है, कि यहाँ पर अगर बड़ा hotel है, जो OTT के थूरू, e-commerce operator के थूरू जा रहा है, तो वहाँ पर भरने की जिम्मेदारी किस की आईगी, शौन की, क्या बाद सन्मेरी, और अगर मान के लिए चोटा hotel है, जो सीधी, अभी अपन पूरा रीड कर लेंगे, पर टेक्स्ट, फिर अपने एक साट में डाउट्स ले लेंगे, क्लियर है क्या, पूरी कौन सब क्लियर जाएगा, यहाँ तक समन में आई कह लिया, ठीक है क्या, आपने कोई भी सर्विस करने के लिए कोई भी बुला लिया, ठीक है, कोई website जाते हो जो करती है यह काम, बहुत famous है अभी, Urban Clap, very good, Urban Clap एक website है, जिसमें आप क्या करते हो, ultimately आप क्या करते हो, सर्विस करके बुलाते हो, किस से बुलाते हो यह, यह, इलेक् अब क्या होता है, पीच में अब क्या हो, अगर Nasıl एक हमारे करने वाला ठीक है, सब्सक्राप में सप्लायर, अपने अब में क्या है, registered है अपने आप में क्या है registered है तो वहाँ पर क्या लग लगेगा कौन भरेगा क्या खुद supplier वरेगा खुद supplier लेकिन यहां पर कौन भरेगा लेकिन यहां पर कौन भरेगा मुझे बताओ अगर मान के चलो मिस्लेनिय सर्विस देने वाला छोटा है मेरा कोई बहुत बढ़ा काम नहीं है मैंने दुस्ते वैसे चलते पिरते अपने आपको अर्बन क्लैप में क्या कर लिया था रजिस्टर मेरा कोई खुद का GST रजिस्टरिशन नंबर नहीं है तो क्या होगा बताओ फिर कौन भरेगा अर्बन क्लैप भरेगा क्या बत समझ में आ रही है एक हो गया H याने की होटल M याने की हो गया Miscellaneous Utility Service चीक है T क्या आता है ट्रांसपूर्ट T क्या आता है ट्रांसपूर्ट कौन हो मैं? क्या ऐसा बोल सकते हो driver अगर तुम बड़े हो तुमारा already registration है तो तुम भरो क्या बड़े छोटे का case driver के case में आएगा? तो यहाँ पे बड़े छोटे की कहानी transporter में नहीं करी transporter में तुम बड़े हो तुम छोटे हो हर बार कौन भरेगा? ओला भरेगा हर बार कौन भरेगा? ओला भरेगा क्या आपको कहानी समझ में आ रही है? मनलब पहले हमने पहले doubts में एक साथ लूँगा आकरी में reading कराने के बाद क्या बाद सब्सक्राइब यह है? पहले case में हमने क्या पढ़ा बताओ? H M T R पहले में क्या पढ़ा? hotel hotel में हमने example लिया किसका? OYO का या तो वो big है या तो वो small है big है तो कौन भरेगा? hotel भरेगा small है तो कौन भरेगा? मुझे बताओ OYO भरेगा यानि कि e-commerce operator भरेगा यानि 95 action में आ जाएगा क्या बाद सनमे आरी है? mislaneous utility service है तो इसमें भी service देने वाला supplier big है या small है big है तो कौन भरेगा? supplier भरेगा big है तो कौन भरेगा? मुझे बताओ supplier भरेगा चीग है क्या? और अगर small है तो कौन भरेगा? urban club भरेगा यानि कि e-commerce operator भरेगा यानि कि कौन action में आ जाएगा? transporter के case में no big no small हर case में कौन भरेगा? ओला भरेगा यानि e-commerce operator भरेगा यहाँ पर 9-5 action में आ जाएगा यहाँ तक मैंने आपको तीन कहानी बता दी कौन कौन सी HMT कौन कौन सी HMT भोले तो hotel mislaneous और transport यहाँ तक सबको समझ में आया है कि नहीं आया है फटा फट बोलो पका चलिए आगे भरते हैं next बात करते हैं किसकी? restaurant की next किसकी बात करते हैं इतना एक बार note करोगे कहीं पर? इतना एक बार कहीं पर note बना के note करोगे क्या? करना है? दो मिनट दे रहा हूं जलती करो सुन चब्बा सुनो तारा कोई जीता कोई हारा आर है बीट रहस्टुरेट अभी पढ़ेंगे आप हो जाए तो बताना है मैं वेट कर रहा हूं मैं तो पताए तो यार मैं इंतजार करना हूं तुम्हारा हम हम तुम्हार इंतजार कर रहे थे कि तुम हमको बताओगे कि सर हमार हो गाओ है आगे पढ़ाओ हुआ है आगे पढ़ाओ है पन रेस्ट्रोन है कई में आएंगे रेस्ट्रोन रेस्ट्रोन में बोलन हम और अगम छाहने में तो चीएस्ती सीदरे रेस्ट्रेंट वालों से लेabbri cm बीच में व्ला सभीफियंगी को परिशान ही नटि नखरें पर हम को नहीं चोटे छोटे गली गली और दूसी बात इन लोग पता क्या करते हैं, दूसी बात इन लोग क्या करते हैं कि पैसा कमाते हैं और दिखाते नहीं कि कितना कमा रहें, कितना नहीं कमा रहें, और दूसी चीज़ न इन लोग जो गूट सुट्स खरीते हैं, यह सब इनको लगता क्या है, इनके इनपुट क बड़े चोटे कोई भी हो हमें लेना देना नहीं है, तो पहले रेस्टोरेंट को दो पार्ट में बाटा गया, रेस्टोरेंट को दो पार्ट में क्या बाटा गया, एक है stand-alone restaurants एक क्या है stand-alone restaurant दूसरे क्या है restaurants at hotel premises restaurant at hotel premises समझते हो मनलब जैसे Sean है Sean का buffet नीचे hotel है अलग से restaurant है आप ताज में जाते हो ताज एक residence है और वहाँ पर साथ में क्या है उसकी hotel है के बाद से में hotel है और उसके साथ में क्या है बताओ क्या इन पर शक करना अच्छी बात है क्या इन पर शक करना अच्छी बात है अरे भाई जो ताज है जो क्या है Sean है उसका खुद का अपना registration है सारी चीजे है उन पर हम बोलेंगे हम शक करेंगे ना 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 भाई फालतू वेवार खराब होता है ऐसे लोग पर अपनको क्या नहीं करना चाहिए शक करना बिटा बगवान बचाए क्या बचसन में आ रही है तो ऐसे लोगों में हमको क्या करना है शक नहीं करना है पहले हमको किसकी बात करनी है Standalone restaurant Standalone तुम बड़े हो वो लोग GST भरेंगे हमें लिने देना नहीं है क्या बात समझ में आ रही है क्लियर है क्या लेकिन होटल के अंदर अगर आपके पास है किसी premises में है होटल है और उसमें क्या है यहाँ पर हम क्या देखेंगे बड़ा होटल या छोटा होटल अगर होटल का अपने आप में रजिस्ट्रिशन है तो कौन भरेगा होटल भरेगा और होटल का अपने आप में रजिस्ट्रिशन नहीं है तो कौन भरेगा सुईगी भरेगा क्या बात समयरी होटल का अपने आप में रजिस्ट्रिशन नहीं है वो क्या है stand-alone restaurant है कौन सा है stand-alone restaurant है तो उसका bubble कौन भरेगा स्वेगी भरेगा वो collection का payment की जिम्मेदारी किसकी है स्वेगी की है क्या बाद सन्मयारी है और अगर मान के लो restaurant at hotel premises है जैसे कि मान के लो तुमने बोला कि यार आज खाना हम कहां से मंगाएंगे विजन महल के जो restaurant नया खुला है न एक कोई से नाम क्या है उसका गुरकुष्णी ऐसी कुछ नाम है उसका ठीक है restaurant खुला है नया खुला है भी उसने नया चालू किया है तो वहां से आप order करोगे जो मैटो में क्या बाद सन्मयारी उसका अपने आप में क्या है registration है तो उस case मे कौन भरेगा विजन महल का वो जो restaurant है वो भरेगा क्या बाद सन्मयारी यहां ता clear हुआ सबको आईए एक पर अपना वो रीड करते है 95 को आईए देखते हैं किताब हमारी 95 में क्या बूल रही है जीवन को समन्ने की कुछत्वाई किताब में से इतना डीटेल दिया हुआ ल इस अप्लाइटर पे करेगा और सारे प्रोविजिन जो सप्लाइर पर लगते हों किस पर लग जाएंगे एकॉमर्स ऑपरेटर पे लग जाएंगे क्या बात समझ में यहां ता clear है फिर उसने क्या बाला provided that where e-commerce does not have a physical presence in the taxable territory क्या बात सन्मयारी है अगर मान के चलो company कहां किय फॉरिंग की है ऑनलाइन मंगा रहे ना अभी तो मैंने कुछ online मंगाया मीशो से मंगाया यह बाहर कोई कंपनी से मंगाया बाहर की कंपनी है क्या इससे में क्या कर रहा हूं कोई बीचीज online order कर रहा हूं clear है क्या अब उसमें किसको पे करना है e-commerce operator को पे करना है तो उसका क् प्रिजिकल प्रिमाइस कहां पर होना चाहिए taxable territory में होना चाहिए any person representing such e-commerce for any purpose in taxable territory shall be liable to pay tax ठीक है क्या अगर मान के चलोग प्रिमाइस में नहीं है where e-commerce operator does not have physical presence तो क्या करना पड़ेगा उसको कोई representative चुदना पड़ेगा यहां पर अपना कोई office बनाना पड़ेगा जो क्या करेगा tax भरेगा क्योंकि हम जनता को तो पकड़ते नहीं रह सकते प्रिमाइस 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 क्लियर कर दिया है कि जब जब e-commerce operator की बारी आएगी स्पेसिफाई क्याटिगरीज ओफ सर्विसेश सभे में नहीं स्पेसिफाई क्याटिगरी ओफ सर्विसेश में कितनों को यांदक समझ में आया है अब एक एक करके देखते हैं वाइड नोटिफिकिजन इतना इतना amendment from time to time the following has been notified under 95 following services have been notified under 95 यहां पर paid by e-commerce operator पहले क्या बुला ट्रांसपोर्ट ट्रांसपोर्ट में बढ़ा छोटा देखा हमने नहीं ट्रांसपोर्ट में बढ़ा छोटा देखा नहीं services by way of transport passenger by radio taxi, motor cab, maxi cab, motorcycle, omnibus और any other motor vehicle यहां ले चास झास toते हैं क्यों कि कि अधिक है क्या हमने ट्रांस्पोर्ट पैसेंजर ओला वगेरे में हमने कोई सबस्क्राइब स्प्राइब साथ कोन बढ़ेगा स्पाइब कर दी टरांस्पोर्ट की में हम बढ़ेगा इकॉमोडेशन इन होटल्स यहां पर बात कि थी बड़ा होटल छोटा होटल अगर नहीं है तो कौन बढ़ेगा, e-commerce operator, देखो क्या लिखाया, in guest, clubs, campsites, और other commercial places, meant for residential and lodging purpose, except where, मतलब इस case में e-commerce operator नहीं बढ़ेगा, except where, कहां से मिलेगा highlighter, except where, person supplying such service through is liable to registration under subsection 1 on 22 of the set CIGST ad, मतलब अगर supplier खुद से register होने के लिए liable है, अगर supplier खुद से register होने के लिए liable है, तो कौन बढ़ेगा, supplier, और अगर supplier register liable नहीं है, तो कौन बढ़ेगा, e-commerce operator, बड़ा hotel, छोटा hotel, logic clear है न, देखो मैंने से law नहीं पढ़ा रहा हूं, तुमको logic दे रहा हूं कि उसका क्या है, तुम्हें एकदा मोरेटना नहीं पढ़े लो बैटके, service by way of housekeeping, plumbing, यह कौन था अपना, urban clap, except where supplying service through e is liable for registration, यहां यहां पे भी हमने क्या देखा था, बड़ा छोटा, यहाद है, इसमें भी हमने क्या देखा था, बड़ा छोटा, इसमें भी हमने क्या देखा था, बड़ा चो मरेगा, बता बटा वेटा, supplier, यहां बड़ा होगा तो क्वों मरेगा, इसमें फफलायर, और था, ठांस्पले में हमेशा कॉन मरेगा, इको, यहां तक सब को समझ में आया, चलो, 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 प्र जलो गया है, बिलकुल समय निः, जिन्दीकी इपने पस, आजाते हैं बड प्रेमाइस मतलब होटल वाली मतलब कौनसी वाली होटल वाली अब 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 ने वह रेस्टोरेंट वाला पढ़ लिया कि अगर रेस्टोरेंट में अगर अब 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 ने वह रेस्टोरेंट वाली वाली में बड़ा चोटा देखेंगे और इल्टीमेटली उसमें जिस्टी भर देंगे इनने एक्जामपल दी रेडियो टैक्सी की मैक्सी कैब मोटर कैब मोटर साइकल क्या कहलाती है स्पेसिफाइड प्रिमाइस मतलब प्रोवाइडिं होटर लिंक कोमने सर्विस डिकले टैरिफ एडेडेडेडेडेडेडेडे क्लियर है या वल्क्लियर है यह हमने क्या पड़ लिया 9192939495 ये कौन से सेक्शन थे यह cgst के ते जननी सेक्षन मात्र भूमी सेक्षन जिन्होंने क्या किया जनम दिया किसको जनम दिया cgst को अच्छा तो यह 9192939495 किसका था cgst आई जीस्ट के क्या हो जाएगा 51 52 53 54 55 और 7 UTGST के जाएगा 7172737 जो भी रहेगा कि अरे दो मिनट सुनो तुम्हें को बता तो लें दो पूरा यहाना समन में आया अब igst भाई एक बताओ cgst sgst एक साथ लगेगा कि अलग लग cgst और sgst क्या लगेगा एक साथ आई जहां cgst sgst लगेगा महां क्या लगेगा बाकी तो कोई फ़रत नहीं है तो इनने जो cgst बोल रहे हैं किते एक्ट हैं cgst sgst igst यह सब नाम की एक्ट है बस जब इनने पहले cgst आग बनाया अब sgst बनाना तब बोले क्या करें एक काम करते हैं जहां-जहां cgst लिखा है महां क्या लगा दो sgst लगा दो जहां-जहां igst लगाना है जहां-जहां cgst और sgst लगा है महां के लगा दो igst जहां-जहां-जहां-इंटर लगाए महां के लगा दो inter लगा दो फ़ले two to two changes किये और क्या बोल दिया है कि भैईया ये अलग क्या है igst एंदे को यह लिखा भी आसी हुआ है The provisions under section 5 of IGST Act are similar to section 9 of CGST Except the word CGST has been substituted by IGST Under IGST Act, all integrated tax will divide on all Interstate को क्या बदल दिया गया है? Interstate Interstate को क्या बदल दिया गया है? Interstate Maximum rate वहाँ किता था? याद करो, बताया था कल, maximum rate यहाँ किता था? दुनिया, actual rate किता, practical rate किता था? 20 20-20, 40 और वैसे किता था? 14-14, 28 यह था practical rate, यह था actual rate अच्छा, 20-20 यहाँ किता हो जाएगा maximum rate? 40 यहाँ किता हो जाएगा? 40 और अगर वह बोलू तो किता हो जाएगा? 28 समझ गये क्या? बस जही कहानी थी बाकी कहता में कहानी समझ गये? the word CGST has been substitute by UTGST UTGST is called UT-33 maximum rate यहाँ भी किता है 20% बाकी पूरी कहानिया क्या है? सेम है क्या बाद सन में आ रही है? आज जाना एकदम दिल लगा के 91929394 यह पूरी कहानी को एकदम मन से पढ़के बाजू में अपने फ्लोचार्ट बना लेना इसके बाद exemption शुरू होता है यहाँ पर GST खतम हुआ 91929394 और फिर अपना आया section 5 और section 7 यह दोनों हो गया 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 आगे बात करें आओ अब अब अपन पढ़ेंगे वो जो हम पढ़ चुके हैं अपने रीडिंग नहीं की थी उसको थोड़ा detail में समनना बाकी था अपना schedule कौन सा schedule बोलो बोलो यहाँ से शुरू करेंगे schedule 1 से कहाँ से शुरू करेंगे schedule 1 से हाँ अब जिसको doubt लेने हैं उसके ले सकते हो तुम लो चलो एक question पूछता हूँ मैं तुमसे अपना नहीं क्या सुछता है नहीं क्या सुछता है तो इस पर भेंट की लिएश्टी किसकी है अगर order कहां से रेस्टूरेंट यहाँ से दिया है वहां से नहीं हुए डेरेक्ट मेरे पास आके तुम दो ने रिश्टूरेंट का मिल दिखाया था ना तुम गए थे डिर्एक माल खरीत के आए थे क्या आपको बात समझ में आ रही है हां या ना बोलो पूरी कहानी ऐसी है clear है क्या चले एक सेकंड में कुछ करने हो आ जाओ बेटा आ जाओ आ जाओ गुस्ता नहीं गुस्ता नहीं आओ हमने यह बढ़ा था इससे कहानी हम बार बार घूम भीर के स्में आएंगे concept को पकड़ने के लिए क्लियर है क्या हमने सप्लाई की स्टेज 2 देखो आओ सप्लाई की स्टेज 2 मैंने कली आपको बताया था यहां पर क्या है डबबा 1 क्या है फॉर कंसिट्रेशन डबबा 2 भी क्या है फॉर कंसिट्रेशन डबबा 3 भी क्या है फॉर कंसिट्रेशन डबबा 4 क्या है विदाउट क पढ़ेंगे, क्या बाद सेन में आ रही है, पहले ये, इसने क्या बताया था, ABC टेस्ट याद है, फिर इसने क्या बताया था, Import of Services, याद रखना भे, याद डिसकस करेंगे, डीटेल में, Import of Service, और वो भी क्या होने चीए, with Consideration, Business Purpose या, Personal Purpose, clear है क्या, और यहाँ बुला था, Club Members, Club का Member, और उसने अगर Club में Member को Service दिये, तो उसको भी क्या मान लेंगे, उसको भी मतलब Supply मान लेंगे, उसको भी क्या मान लेंगे, Supply मान लेंगे, सरकार अपना वेभार ने भाएगी और नहीं वेभाएगी, वो हमको आईए देखना है, वहीं पर हम समझने है, Schedule 1, Activities to be treated as Supply, Even if made without consideration, याने Deemed Supply, याने Deemed Supply, Deemed Supply मतलब सरकार ने मान लिया, तुम बोलो Supply है है ही नहीं, सरकार ने बोला हमने मान लिया, तो मान लिया, तुमको जो करना करते रहो, तो वो क्या मान लिया गई है, Deemed Supply, हाँ याना फट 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 बोलो, Clear है है हाँ, हाँ, अरे बोलो, चलो, next क्या है, पर्मनेंट, आजाओ, एक-एक करके, अपन एक-एक करके, बड़ा ध्यान से पढ़ेंगे, बहुत मज़दार चीज़े पढ़ेंगे, ध्यान से सुनना, ठीक है, क्या, ये चीज़े हैं, सबसे पहले, Business Assets की बात करते हैं, आँ थोड़ा, इसको डीटेल पढ़ाने का मन सा कर रहा है, देखता हूं कितनी डीटेल ने जाने का मन करता है, मेरा, आईए, देखो ध्यान से, मैंने क्या खरीदा, AC खरीदा, क्या खरीदा, AC, सुननो ध्यान से ये आगे काम आएगा बहुत बाठी, क्या अना standard life of asset GST में कितनी मान ली गई है पांच साल समझ के चलो यह आगया बन पड़ेंगे पर अभी मैं तुमको बस बता रहा हूं कि on an average यह माना जाता है कि यह जो का सेट है कितने साल का है पांच सल क्लियर है क्या अब सुनना ध्यान से होता क्या है कि मैं यह AC खरीद के आया पहले मैं पहले भी basic GST कौन से बता रहा हूं ठीक है मैं यह AC खरीद के आया ठीक है कैल्कुलेटर लेके बैठेंगे कैल्कुलेटर अगर हो आपके पास तो 40,000 का AC उसमें 18% क्या दिया GST उसमें 18% क्या दिया 28% दिया GST चलो 28% GST दिया कितना होगा बताओ फटाक से 11,200 यह मैं क्या खरीद के आया हूं AC यह 11,200 का वैं क्या खरीद के आया हूं कि बाद सन्में आ रही है 11,200 को GST में क्या करके आया हूं बर क्या यह मेरे लिए क्या क्या आईटी सी जानते हो यह क्या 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 आईटी सी बोले तो इन्पुट टैक्स क्रेडिट बेटा आदर्स ध्यान देदे ले के इन साफदानी घटी बिल्कुल आदर्साथ भी नहीं है तू ठीक है साफदानी घटी तुर घटना घटी प्लीज ध्यान जदेंगे 11,200 का मैं को फिर से बोला भई यह पिर से बता दो मैंने पेल देना है ठीक है मैंने AC खरीदा है अब मैं goods बेचना हूं मान के चलो मेरी किराना दुकान है क्या दुकान है विटा किराना और मैं यहां पे goods बेच रहा हूं मैंने मान के चलो इस साल कितने की सेल कर लिए 2,00,000 की कितने की सेल कर लिए 2,00,000 की समान में 18% का GST क्या कर लिया कलेक कर लिया दो मेरा क्या है input GST ये क्या मुझे net करने मिलेगा कि नहीं मिलेगा पहले तो ये बताओ ध्यान से सुनना मैंने AC खरीदा था मैंने क्या खरीदा था AC और बेचे क्या है बुर्स किराना का समान बेचा है क्या बाद सन्मे आ रही है 2,00,000 रुपे का मैंने नहीं मिलेगा की मिलेगा output से input set off होता है क्या कभी मैंने तुमको ये बोला कि raw material का ITC मिलता है क्या मैंने कभी तुमको ये बताया कि ये goods खरीद क्या है ये goods बेचे इसी में ITC मिलेगा जरूरी है क्या नहीं तुम एक बार coaching service industry imagine करो मैं service दे रहा हूँ मैं coaching चला रहा हूँ मैंने घस किसके बेकिया होगा ये जो camera खरीदी और जो फ chemra खरीदा ये चैन घस्ट प्रशा मने घस कर आइसो नहीं मैने आप सब से GST Кон्state करune मेंने क्या है गभी ऑडिक अधने तुम आभी up पूट अलग यूज है तुमने एसी को बेचा है इसका ITC कैसे उसकर मार दूंगा सरकार को मैं का करूं सर्विस वाला कहां जा है क्या कंप्यूटरी पेच के जिस्टी उसकरूं क्या नहीं नहीं आप बताओ क्या जीतुटरी होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए नेटर कने इसाना चाहिए कि यहां लगाऊंगा मैं तुम्हों को ठंडी हवाल आएगी ठीक है तुम्हें सुविधा मिलेगी नग्वाई में तुमको मजा आएगा पांच साल के लिए ऐसा GST में मान रहे थे कि पांच साल यह अपना क्यारे करेगा चलेगा clear है क्या तीन साल बाद तीन साल बाद अगर मैं बेज देता अगर मैं क्या करता बेज देता तो यह Cale of Accate इस पे GST कांट ले कलेक्ट करता आउटपट आता इंपट से से हैं इंपट से उट ओफ हो चुका है और उन पुछ रखाए तो यूस करता नहीं तो इस आउटपट को क्या कर देता पे कर देता ता सीधा सीधा काम है बुलो हां पक्का समझ में आ रहा है ये AC निकाल के भेज देता sale of a sit in course of furtherance of business GST लगाता और क्या करता भेज देता साधरान सी बात कोई दिक्कत अब कहानी समझो मैंने क्या किया resell होई तो जरूरी resell होई मना किया गया कही कहीं बोला गया first time sale में लगेगा ABC test है activity है sale ठीक है फिर क्या है course of furtherance of business और साथ में क्या है consideration supply बन गई GST लगेगा अगर मैंने इसको बेचाता हूँ अब क्या हुआ मैंने बोला एक काम करता हूँ मेरा एक दोस्त है उसका एक छोटा सा गहर है उसके घर में AC नहीं था तो मैंने उसको बोला एक काम कर ये ले AC ले जा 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 भाई जा एश कर AC ले जा बोलता पैसे कैसे मैं पागल एक रुलाएगा भाई को पैसे देगा तू तबड़ाओ क्या भाई को पैसे देगा नहीं कोई पैसे ऐसे नहीं जा एश कर विलाओट कांसिडरेशन मैंने अपना AC क्या कर दिया दे दिया अब बताओ सरका ने बोला साले तुम AC ले के आए हमने तुमको input क्यों दिया हमने तुमको ITC क्यों दिया जितना तुम GST प्रे करके आए थे उतना GST अपने तुमको set off करने दिया तुमारी output tax liability से क्यों set off करने दिया बताओ मैंने को क्योंकि तुम उसको उपने business में use कर रहे हो उससे तुम output service ले रहे हो और output service से तुमको उससे क्या मिल रहे है GST तभी तुम को हम set off करने दे रहे है तुमने साले उसको पूरा use नहीं किया और तुमने क्या कर दिया किसी और को gift कर दिया अब तुमने उसको किसी और को gift कर दिया और बदले में क्या लिये पैसे भी नहीं लिये यह तुमने पागल बना दिया हमको हमसे ITC ले लिया हमसे ITC ले लिया अगर तुम उसको बेचते तो हमको उसमें output tax मिलता सरकार ऐसा बोल रही है अब तुमने उसको without consideration दे दिया जादा भाई वंदी दिखाई तुमने भाव निभार हमें वहवार नहीं निभाना है हम तो GST इसमें collect करेंगे के बद सनमें आई है हम तो इसको क्या मानेंगे supply मानेंगे अगर मैं अपने business का कोई asset दे देता हूँ वो भी कैसे देता हूँ without consideration तो भी क्या मान लग जाता है उसमें GST लग जाता है deemed supply मान लिया जाता है क्यों मैया क्योंकि तुम उसमें IT एक मिट रुकना भी कहानी खतम नहीं हुई है क्योंकि उसमें क्या कर चुके हो तुम deemed ITC ले चुके क्योंकि उसमें तुम ITC ले चुके हो इसलिए उसको क्या मान लिया जाएगा deemed supply open market value निकाली जाएगी open market value अगर बेचते तो कित्ते गा बिकता उस value पे तुम से GST तुमको क्या करना पड़ेगा सरकार को जाके भरना पड़े तुमने अपना वैवार ने भाया सरकार को अपना वैवार ने भाने में कोई शौक नहीं है सीदी है logic भी है नहीं तो लोग क्या करेंगे business के लिए खरीदेंगे ITC लेंगे और फिर यहां माँ बोलेंगे हमने gift कर दिया जे कर दिया वो कर दिया ऐसे ऐसे करते रहेंगे अपनी balance sheet में दिखाएंगे ही नहीं फाल तू लोचा करते रहेंगे यह तो तरीका है यह तो तुम गलत कर रहें इस्तमाल लोग तुम तो मतलब loophole का फाइदा उठा रहे हो सरकार ने वोला loophole का hole कर देंगे हम तुमने अगर किसी को फ्री में भी दिया तो हम क्या करेंगे dream supply बनाएंगे और dream supply में क्या ले लेंगे GST ले लेंगे कोई doubt है अभी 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 अपन practicalities में बहुत अलग आते है अभी इसके बाद ना practicalities कैसे होती है मान के चलो बड़ा business है यह कोई बड़ी company है उसने जब कोई एक बड़ी machine खरीती होगी उसने अपने balance sheet में क्या दिखाया होगा asset दिखाया होगा account बनाया होगे audit कराया होगा उसने accounts में दिखाया होगा कि हमाँ पास 40 lakh की machinery आई है जिसकी ITC हमने लिया है अब अचानक्स तुमने वो balance sheet से क्या कर दी हटा दी बुले क्या हुआ अगर sale होती तो cash आता account में cash आता दिख जाता cash नहीं आया audit हुआ बुले यह cash आया machinery कहा गई बुले वो तो gift कर दी gift कर दी विटाइटी से तो लगेगा GST तो तुमाँ team supply हो जाएगी GST तुमको बढ़ना पड़ेगा पूरा ऐसे ऐसे बंदी हुई है कहानी accounts, GST, tax, income tax यह तीनों कहानी आपस में क्या है बंदी हुई है तुम खुद सोचो ना अगर मैंने यह AC खरीदा तो क्या मेरे balance sheet में दिकरा होगा बिल्कुल दिकरा होगा अब मैं इसको balance sheet से हटा दू तो यह तो बेचा होगा audit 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 तुम समझो तुम practically समझो तुम यह सोच रहेगा government आएगी Modi ji आएगे यह यह तेरा tax कहा है बात समझो audit होता है audit होता है आपकी क्या हो गई है आपकी भिक गई है यह machine भिकी तो कहां भिकी ऐसे तो समझो अगर तुम ऐसे सोचोगे सरकार income tax कहां से collect करेगी मैं property बेचता हूँ नगत ले लेता हूँ ऐसे बहुत सारी चीज़ है जो भी आपन को समझनी है यह audit में जाके कहां नहीं फस जाती है पहले मैं कोई पूरी picture कंप्लीट करने हूँ पन यहां माँ चलेगा है यहां के समझना है सरकार ने क्या बोल दिया deemed supply सरकार ने क्या बोल दिया deemed supply अगर तुमने gift किया है तो दूसरा example अब यह मेरे दोस्त को आगई लालच यह बोलता है भाई तूने ना थोड़े दिन पहले कार भी खरी दी थी क्या खरीदी थी कार बिजनिस के लिए मैंने का हाँ यार बिजनिस के लिए कार दो खरीदी थी हाना ओमनी वेन खरीदी अब भी मैं इसके चक्या के बनवा के मैं अपना सर्वेस अब काम बिजनिस चालू कर लूँगा मैंने खरीदी थीख है यार ले जा जिए काल ले गया क्या ले गया काल आगे चलके तुम पढ़ोगे यह जो होता है यह ब्लॉक क्रेडिट होती है ब्लॉक क्रेडिट का मतलब यह होता है कि इसमें ITC लेने ही नहीं मिलता है चाहे तुम रखो चाहे तुम बेचो एक कॉंसेप्ट आता है आगे चलके ब्लॉक क्रेडिट जो यह बूलता है कि कुछ चीज़ों हम ITC लेने आपको नहीं देंगे कुछ Commodities में आपको ITC लेने नहीं देंगे, जिसमें से एक चीज़ क्या आती है, कार, क्या आती है, कार, क्या आती है, कार, क्या आती है, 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 क जब था था मैं GST दे चुका हूँ, क्या मेरे को ITC ले ने दिया, जब मेरे तुमारा ITC लिया ही नहीं शाला, तो काये का तुम मेरे को बोल रहे हो, ड्रीम सप्ला है, मैंने भरता तुम को इसमें GST, Moral of the story क्या है Moral of the story क्या है सुन रहे हो Moral of the story क्या है अगर आपने कोई ऐसा asset transfer किया जिसमें आप क्या कर छुके हो Credit ले चुके हो तो फिर उसको अगर आप free transfer कर रहे हो तो सरकार को दिक्कत है क्योंकि तुम उसका ITC ले चुके हो और GST बचा रहे हो तो सरकार ने बुला नहीं नहीं क्या dream supply सरकार ने क्या बुला लेकिन अगर तुम ऐसा sit transfer कर रहे हो जिसका तुमने ITC नहीं लिया है और तुम freak में करें पास कर रहे हो तो सरकार ने बुला जा आग लगा दे बेच दे कुछ भी कर दे मिल कोई लेना देना नहीं है without consideration है तो मैं उसको GST मैं उसको dream supply नहीं मानूगा अब दो मिट अपन read करेंगे उसके बाद बात करेंगे permanent transfer disposal of business assets permanent transfer disposal of business assets where ITC has been availed on such assets when ITC has been availed on such assets typically donation of business assets or scrapping or disposal of any other material manner without consideration would qualify as supply under this clause where ITC has been claimed on the same where ITC has been claimed on the same example जो मैंने आपको देखा वो ही दिया है in case of cars purchased by a company for use by its director would not qualify for ITC उसमें ITC नहीं मिलता है and such ITC would therefore not have been claimed say after a few years the same car is transferred to such director on a free cost basis in normal course it is disposal of business assets however this would not be treated as supply for schedule 1 as no ITC has been availed on such car कितनों को समझ में आ गया moral of the story आपने business asset खरीदा आपने business asset खरीदा और उसमें ITC लिया कि नहीं लिया अगर ITC लिया और फिर free में transfer किया अगर free free में transfer किया तो उपर से आवाज आएगी क्या है supply है supply है supply है supply है और अगर तुमने ITC लिया ही नहीं अगर तुमने ITC लिया ही नहीं अब आपको क्या है supply की condition ही आपने फुल्फिल नहीं हुई तो GST की कहानी तो आएगी नहीं stage 2 से ही आप बहार हो गए कितनों को समझ में आए ये कहानी हाँ उठाओ crystal clear मैं इतनी बात है क्यों कर रहा हूं मैं चाहूं तो सीधे सीधे बता सकता हूं ITC लिया तो नहीं लिया तो इतना ऐसे ऐसे लेकिन वो पूरा GST रटना पड़ेगा मैं इतनी कहानी इसलिए इसलिए बताना हूं ताकि तुमको याद रह जाए logic की क्या होता था और क्या नहीं होता था कल को तुम पर question आए तो तुम सीधे बता पाँ हाँ बाई ITC लिया है तो हम नहीं लिया है तो GST रटना पड़ेगा सब लाएं मानेंगे ITC नहीं लिया है तो सब लाएं नहीं मानेंगे logic is very simple कित्तों को समन में आया पहला वाला क्या बाद सन में आ रही है मैंने उसको बुला कि एक काम कर या हमारी खेर और करने नहीं बूल सकता क्योंकि वह बना है लेकिन ठीक है मैंने बूला एक काम कर की कोचिंग की बनादे कनो अकाउंट्स बना दे या कुछ financial consultancy दे दे उसने बूल ठीक है सब दे लो financial consultancy उसने मेरे को दी है मैंने का पैसा इतना होता है बैसा की बात थेरा business मेरा business उसके आप ऐसे की बात है कोई दिक्कत की बात नहीं है मैंने का ओ वेरी गुड कोई बात नहीं ठीक है सी ये बीवी होने का फायदा कुछ जरत नहीं है करने की तो हमने बोला कि ठीक है कोई बात नहीं नहीं दिया तुम्हारा मैं बीवी का आपस में कुछ भी चलता रहे हमको लिना देना नहीं तुम बलोगे नहीं दिला रहे उसने बोल देगी याद करो और तुम्हारा क्या किया था यह financial council सी दी थी, क्या मना कर पाओगे, नहीं है, कहीं नहीं निकल जाएगा बेटा, सरकार जानती है, ऐसे नहीं तो वैसे, कहीं कोई सरकार नहीं छोड़ने वाली, सरकार बोलती ही, तुम लोग आपस में कल को पटी होगे, कुछ ना कुछ adjustment कर लोगे, हमें लेन देने नहीं है, अगर एक रिष्टेदार ने, दूसरे रिष्टेदार को कुछ भी ऐसी चीछ ट्रांस्फर करी है, ति हम उसको क्या मान लेंगे, supply मान लेंगे, अभी इसमें बहुत लंबी कहानी है, सुनना ध्यान से, ठीक है क्या, supply of goods or service both between related persons, between related persons, of business, तभी dream supply माना जाएगा, ओविसी बात है ना भी या, मेरी भी में को पराठर वाना के लाके दे रही है, और मैं बोलाँ supply, सरकार बोलेगी dream supply, dream supply, उसका वो business है ना भी या, वो chartered accountant प्रैक्टिस करती है, वो उसका business है कि उसने मिने कोई financial consultancy दी है, और मैं उसको अपने business में use कर रहा हूँ, in course or furtherance of business, क्या बाद सनमे आ रही है, ऐसा थोड़ी कि दो पराठर ले आना तो उसमें जीएश्टी लेग जागा, dream supply, dream supply, ठीक है, relative को दिया है ना, फिरी कि without consideration, ऐसा नहीं होता, क्या बाद सनमे आ रही है, कहा course of furtherance of business है, कहा course of furtherance of business नहीं है, अभी तो हसी ठेटोलीम बड़ा मज़ा आ रहा है, जब question आता है, पूरी case study बनके की बताओ, कौन सीचीट supply है, कौन सीचीट supply नहीं है, तो वहाँ पर हम जूम बनाबर जूम शराबी हो जाते हैं, क्योंकि यह सारी बात हैं ध्यान नहीं रखते हैं, logic पकड़के चलोगे, तो कभी नहीं भूलोगे, यहाँ तक सबको समझ मैं है, आप देखो क्या बुला, यह course of furtherance of business को highlight कर लेना, ठीक है, यहाँ तक clear है, अच्छा, एक होता है distinct person, distinct person क्या होता है समझ रहे हो, कभी समझा है कहा है, कैसे समझोगे, आओ मैं समझाता हूँ, मेरा क्या है, मान के चलो, एक business है, जैसे मान के चलो, कोई भी एक दुकान बताओ, यहाँ पर जबलपूर शहर में, जिसकी बहुत सारी बरांचे सो, कोई भी एक चीद बता दो, अपर जबलपूर की बता ना भी, हीरा स्वीट, चलो, अपन ने कह लिया example, हीरा स्वीट का, हीरा स्वीट का अपने example लिया, एक हीरा स्वीट है, दूसरी हीरा स्वीट है, क्या बासन में आ रही है, यह वाली HeeraSweet भी Cake भेज़ती है . याँबे क्या थोकानों मत पढदो तुम एक दुकान समझीं। तुम एक बुच्निसारा है के सुचो मेरे सीर इंप सब्सक्तित्स आ यह, यह क्यों से उसको supply माना जाएगा कि नहीं माना जाएगा कि इस थे जोने माल खतम हो गया अपना से माल गोहारी कट अपनी एक दुखान से दूसरी दुखान में बेचा और सरकार क्या बोल रही है टीम सप्लाइ जीएश्टी मारो अरे लोग खोलेंगे गी बांच मोलें पांगा लोग कि एक दुकान से दूसरी दुकान में तुम सप्लाइ लगा रहे हो नहीं माना जाएगा सप्लाइ नहीं है तुमने टीम सप्लाइ पढ़ रहे हैं तो होगी होगी ऐसा थोड़ी होता है कि एक Heera Sweets कहां पे हैं? MP में. और एक Heera Sweets कहां पे हैं? UP में. अब MP वाले Heera Sweets अपना माल स्टोक प्रांसवरी कर रहा है, लेकिन UP वाले Heera Sweets में कर रहा है. अब बताओ इसको supply. मैं बताओ, लॉजिक से समझ बता ना? बताओ, इसको supply माना जाना चाहिए कि नहीं माना चाहिए? क्यों माना जाना चाहिए? क्योंकि अब यह बिकेगा तहां से, UP से, collect coin करेगा? UP वाला बंदा, GST किसके पास आएगा? UP वाले के पास, और ultimately किसको pay करेगा? UP वाले को. MP government बोली, साला बना मेरे हां. ITC, जब इसने खरीदा होगा, तो यहां से, raw material यहां से खरीदा होगा, मिरसे तूने क्या ले लिया? ITC, मिरसे तूने क्या ले लिया? ITC, स्टॉक ट्रांसर किया UP में, और GST का benefit किसको मिल गया? UP को, यह तो भाई, सरा सर ना इंसापी है, बोलो, खाया नहीं? अगर एक ही बन्दा, तो अलग, चलो मैं बोल रहा हूँ, यह भी एक बात, यह एक बात समझ में आ गई. अब मैं बोल रहा हूँ, स्टेट की boundary नहीं है. कोई और कारन से, दोनों का GST नंबर ही अलग है, registration ही अलग-अलग है. Registration ही क्या है? अलग-अलग है. एक registered person, दूसरे registered person को क्या कर रहा है? transfer कर रहा है. क्या बात सनमयरी है? तो भी इसको क्या मान लिया जाएगा? supply मान लिया जाएगा. वैसे यह distinct नहीं है, पर इनको मान लिया गया deemed distinct person. क्या मान लिया गया? deemed distinct person. क्या बात सनमयरी है? तुमने दो GST के registration लिये? दो जगे पहला-ग-अलग ITC लेते हो? छीक है? अलग-अलग जगे पहला-ग तरीके supply करते हो? काय को हम मानें? क्या बात सनमयरी है? अगर मान के चलो बीच में boundary आ जाती है registration की एक बंदा दो जगे पहला-ग-अलग registration है और एक registered person दूसरे registered person को बेच रहा है सरकार दोड़ी जानती है यही कल्लू है, यही कल्लू है दोनों दोगाने कल्लू की है सरकार कल्लू को नाव से जानती है team distinct person क्या मान लिया गया? team distinct person तो उसको क्या मान लिया जाएगा? supply मान लिया जाएगा supply of goods or services or both between related person और between distinct person और between distinct person अपन पढ़ेंगे distinct person की definition as president section when made in the course of furtherance of business क्या बाद सन में आ रही है की नहीं आ रही है? अच्छा समनना ध्यान से मज़दार चीज एक और चीज अपनने पढ़ी थी पहले देखता हूं कि तो को यान है heavy duster नहीं हो रहा है? पक्का? आदर्स मेटा? ब्योस योस नशाशा सब पढ़िया? मंगाए कुछ चकनाकना थोड़ा सा जिंदिक में तो को पानी कैसा सादा चीज और मिक्स्टर चीज बता दू क्या चीज तू बोल बस ब्लैक वाटर चाहिए साले ब्लैक वाटर चाहिए इसको उत्ती तो है अच्छा एक ग्रूप की तब फिर ठीक है चलो चलो आजा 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 याँ देखो पहले ठीक है आगे बोलू मैं खराब सा जोक आया था मैं रोक लिया अपने आपको ठीक है मैंने कर नहीं ऐसे यूटूब में नहीं जाना चाहिए ऐसी बात है ठीक है आजाओ अरे सुनो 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 क्या बतार तो बोला दिया अरे क्या पढ़ रहे थे अपन हाँ भूल गया फिर से भूल गया याद नहीं आया ठीक है टीम डिस्टिंग परसन मताया ना मैंने हाँ हाँ याद आगया आज समझो इंपलॉयर है कौन है इंपलॉयर और कौन है इंपलॉई Employer है कौन है? Employee Employee ने Employer को Service दी है और बदले में पैसे लिए है बताओ क्या ये Supply माना जाएगा की नहीं माना जाएगा ये हमने Specifically Exclude किया था याद है क्या हमने पढ़ा था Employer Employee को क्या दे रहा है? Service दे रहा है तो उसको आपस में क्या माना जाएगा? Supply नहीं माना जाएगा नहीं तो salary में GST फिल दो पहली उस पे income tax लगा रहे हो और GST फिल दो Employer तो होते ही नलाइक है वो पूरा पैसा तो Employee से ही पिलेंगे तो भारा Employee पिस्ता चला जाएगा इसले इसको क्या माना गया? Supply ही नहीं माना यहाँ तक कहानी तो अपने को clear है पहले से हो मेंने साथ? अब सबनना अब क्या हुआ? Bonus आया क्या आया? Bonus, दिवाली bonus दिवाली bonus Employee Employee ने दिया Employee को जब अच्छन में आ रही है तो बताओ, क्या यह Supply माना जाएगा? नहीं क्योंकि यह salary का इस एक तरीकी जो service दी थी बदले में क्या दिया? Bonus ठीक है, अच्छा Employee को फिरी में गाड़ी दे दी Car दे दी Car दे दी, बोले यह लो Car लो एक दो ले जाओ, चलाओ, एश करो क्या बद सन्मे आ रही है तो क्या यह माना जाएगा? हा? नहीं, नहीं, बोली जाओ, यह लो Car रखो तुम, Car रखो तुम ऐसी मिलियाती, ऐसे थोड़ी बोले कि तुम यहा मत लेके जाना महा लेके जाना, ऐसे देते हैं, Car यह लो आने जाने के लिए अब बताओ, यह क्या होगा? Supply माने जाएगी? अच्छा, यह अगर इसका employee नहीं होता, तो क्या इसको car मिलती? Employer-employee relationship के कारणा नहीं मिल रही है न? यह सब भी supply है? नहीं माना, समणना ध्यान से. अब दिवाली में, एक employer ने सबको gift बाटे, क्या बाटे? Gift, सबको क्या बाटे? Gift, तो क्या इसको supply माना जाएगा? आप सुनना ध्यान से बात को. जितनी बातें, आपके employment contract में पहले से लिखी हुई है, जितनी बातें, आपके पहले से क्या है? Employer contract में लिखी हुई है. जब आपको employee रखते हैं, तब बोलते हैं, कि आपको इतनी salary देंगे, आपको graduate मिलेगा, आपको bonus मिलेगा, आपको J मिलेगा, आपको रहने को घर मिलेगा, गड़ी मिलेगी. यह सब आपके employee contract में है, तो यह सबको supply नहीं माना है. लेकिन इस बार कुछ ऐसा हुआ है कि मैं किसी employee से बहुत सखुश हो गया, मैंने करें, जा यार, तू भी कहा जाद रखेगा, contract में हो चाहें, ना हो, यह ले, घर रख लेग ठो. क्या बाद सनमेहरी है, यह कोई भी एगिफ्ट बाढ़ दिया सबको, तो उसको supply मान लिया जाएगा. अभी तो हमने टुक ना थे, यहां से, यहां तक समान में आया, यह provision डाला, दिवाली आई, दिवाली में, employer को लगा है, हमें अपने employee के लिए कुछ करना चाहिए, उसने सब को क्या की, वो कांच की छोटी-छोटी काटोरिया माटी, वो जो काटोरिया बाउल सेट होता है, उन सारे employees को क्या कर दिया, बाढ़ दिया, औब बोले लाओ, इसको हमको सरकार ने क्या बोली, इसको Dean Supply, क्या बोल रही है, Dean Supply, GST भरो, सरकार काटोरियों में GST लेग रही, वो भी जो employer को employee में gift में दिया है, सरम नहीं है सरकार को, खाए रहे का कर दिया सरकार, तो फिर सरकार ने बोला, अगर employer में employee को gift दिया, अगर employer में employee को gift दिया, एक निटुक ना, not exceeding 50,000 rupees in value, by an employee to an employee shall not be treated as supply of goods, और services और both, अगर 50,000 से उपर gift दे दिया, ऐसा सोने होने की chain दे दिया, कार आर दे दिया, तो सरकार बोली कि जादा रही से दिखा रहा, टीम सपलाई GST लगाओ, या बाद सरकार में आ रही है, लेकिन अगर मान को बिचारा काटोरी चमत बाट रहा है, अगर क्या है, डिस्टिंट परसन ने, या रिलेटिव ने, क्या किया है किसी को, कुछ भी goods और services दिये हैं, तो उसको क्या माना जाएगा, शपलाई, इंप्लोयर, इंप्लोयी भी एक तरीके से related परसन ही होते हैं, लेकिन अगर वो gift जो है, विदाउट कंसिडरेशन है, लेकिन 50,000 से कम का है, तो उसको supply नहीं मानेंगे, 50,000 से जादा का है, तो उसको supply मानेंगे, क्या बाद सन्मेरी है, income tax में भी आएगा, पढ़ेंगे परम income tax में भी उसमें, ठीक है कोई भी gift मिलता है, पढ़ेंगे उसको अपन, यहां तक समझ में आगा है सबको, अब एक बाद distinct person has been defined section to mean a person who has obtained, और is required to obtain more than one registration, whether in one state or union territory, or more than one state or union territory, shall in respect of each such registration be treated as distinct person, for the purpose of this, मतलब अगर दो registration है, अगर दो क्या है, registration है, भले दोनों के same क्या हो, पैन हो, भले दोनों के same क्या हो, पैन हो, उनको क्या माना जाता है, distinct person माना जाता है, क्या माना जाता है, distinct person माना जाता है, और आपस में अगर good sales service transfer कर रहे हैं, तो उसको dream supply मान लिया जाता है, क्या बाद सनमयरी है, related person कौन होंगे, एक बार मैं चाहूँगा, दो मिनिट का समय देखे, अभी ये art point अभी, कि अभी इसी वक्त पढ़ेंगे, ठड़ा, के अभी ठक जाओ, तो बता देना है, थक से तो गये है nan, थक से तो गये है, थोड़ा सा, तो थक से गये है, बॉदा बचोब, बाइंड कार रहा है, सुनो, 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 सुनो,草न्या, सादारण सी बाते बची, थाकाने वाली वात है खाता मों गई यहां सुनू आओ देखो जीवन में प्रिंसिपल ने जुमेटो नहीं आया अरे यार अरे यार लगता है उसमें वहां से और कैंसल कर दिया जुमेटो मुझे लगता है कुछ करना पड़ेगा अपनों कुछ तो यार खाना नहीं भिजवा है क्या तरीका यार इसका और किया मैंने रुख जाओ भी तो इतना उनलों को रुखो वेड़ा छोड़ूंगा नहीं मैं क्या है चलौ अभिए हमाँ तर पढ़ें लिए टैम विस्ट ना करते ठीक है प्रिंसीपल ले एजेंट को कोईट सप्लाइए कि एजेंट ने प्रिंसीपल को को hello Zometo sorry wrong number ठीक है? चलो आओ ठीक है? सुलो द्यान से क्या दा? प्रिंसिपल ने एजेंट को बेचा चालो है चालो है प्रिंसिपल ने एजेंट को बेचा एजेंट ने प्रिंसिपल को बेचा दोनों में क्या माना जाएगा? टीम्ड सप्लाय दोनों में क्या मन जाएगा? इसमें बस एक क्याचा सुटना ध्यान से एक है प्रिंसिपल एक कौन है? प्रिंसिपल एक कौन है? एजेंट और एक कौन है? कस्टुमर प्रिंसिपल गुड्स बेचता है एजेंट को एजेंट आगे बेचता है कस्टुमर को अब प्रिंसिपल ने जब एजेंट को गुड्स बेचे तो उसने बिल बनाया एजेंट के नाम का किसके नाम का बिल बनाया एजेंट के नाम का और एजेंट ने जब कस्टुमर को बेचे तो गुड्स बनाया किसके नाम का customer के नाम का यह तो साधारन सी बात हुई इसको जब principal ने agent को बेचे इसको भी dream supply माना जाएगा भले यह without consideration हो भले यह क्या हो without consideration हो और जब agent ने customer को बेचे तो उसको भी क्या माना जाएगा supply माना जाएगा यह तो consideration के साथ हो गई हम पढ़ क्या रहे हैं हम पढ़ क्या रहे हैं हम पढ़ क्या रहे हैं supply माना जाएगा principal ने agent को बेच दिये bill बना के बेच दिया और बोला कि यह काम करना जब customer को भी जाए जब पैसे आ जाए तब इनको पैसे देना कोई बात नहीं तो यहाँ में principal ने agent को bill बना के बेचा without consideration या agent ने good वापस किये principal को या बेचे without consideration लेकिन bill बना के तो वो सब क्या मानी जाएगी team supply मानी जाएगी क्या मानी जाएगी team supply मानी जाएगी एक extra वात है वैसे इत्ता detail में तुमसे पूछेंगे नहीं बट still कई बार क्या होता यह principal है यह agent है यह customer है यह agent क्या करता है principal और customer को आपस में मिलवा देता है यह principal और customer को आपस में क्या करता है मिलवा देता है और transaction हो जाता है बताओ क्या ये agent कहलाया क्या ये agent बन पाया अज फरजी सा agent है लपू सा सचे नहीं क्या बाद सथ में आ ली है agency का काम करते इसको आवे न, agent बन गया है माल आल बेच पानी रहा है, क्या मतलब का है इसमें principal agent relationship establish ही नहीं हुआ तो यहाँ पर team supplier concept नहीं आएगा team supplier concept का बाएगा जब principal agent को माल बेचे और उसके नाम पे bill बना है जब agent principal को माल बेचे तो उसके नाम पे bill बना है इतनी detail तो उसे पूछी नहीं जाएगी लेकिन चिल मैंने आपको बता थी क्या करना जब आज सन्म्यारी है पहले चार पॉइंट आपके हो गए है ये वाला ये वाला supply of buy principal to agent and agent to principal इसमें थोड़ी सी कहानी है import of service में हमको थोड़ी सी detail लगेगी मुझे लगता है कि आज हमें इतना ही करना चाहिए 5 मिंट का break with duty